मेरी छोटी व बड़ी बहनों को प्यार भरी राम राम। मैं रेखा ढिल्लो Jashan Boutique में आपका दिल से स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने एक दो नई वैरायटी और मसलिन के सूटों की वैरायटी लेके आई हूँ। तो पहले सूट से शुरू करते हैं, सुंदर सुंदर सूट से शुरू करते हैं। पहले <clears throat> डोला सिल्क का फैब्रिक रहेगा, बंधेज की सिल्वर और येलो कलर की बूटी है। ये देखिए, ये डोला सिल्क का फैब्रिक है, बंधेज कलर की छोटी छोटी सिल्वर और येलो कलर की बूटी है। अगर किसी बहन को थोड़ा कॉस्टली डालने का वो है ना, आप इसकी शर्ट शर्ट लेके इसके ऊपर वर्क करवाइए, बिल्कुल पार्टी वेयर लुक बनेगा इसका बंधेज में। अगर किसी को प्लेन चाहिए ऐसे ही चाहिए तो ऐसे भी ले सकते हैं। मैंने इसका डार्क ये पर्पल कलर मतलब जामुनी कलर डाई करवाया है, इसके साथ येलो दुपट्टे के साथ ये बिल्कुल सुंदर आएगा बनके। इसका पाँच मीटर का प्राइस रहेगा पच्चीस सौ रुपये और शर्ट शर्ट का रहेगा साढ़े बारह सौ रुपये। इसमें अगर आपको और कोई कलर चाहिए तो मतलब भी फिलहाल तो मेरे पास यही कलर अगर होगा अवेलेबल तो मैं दोबारा बता दूंगी, क्योंकि ये कलर आजकल बहुत ज़्यादा चला हुआ है, ये पर्पल कलर। और अगला दिखाती हूँ, सिमर का क्रश का फैब्रिक है। इसका अरज भी बिल्कुल कम है क्योंकि ये थोड़ा मतलब इसी उसमें बनेगा एक अरज का ही, क्योंकि ऐसे खुल जाता है, क्रश लगे हुए, क्रश पड़े हुए हैं इसमें ऐसे। इसमें सिर्फ ये बनेगी शर्ट शर्ट खाली। इसमें आप ये डाइएबल फैब्रिक भी अगर आपको डाई करवाना है ना, ये तो डाई भी हो जाएगा, तो ये आ, मतलब खुलने के बाद क्रश ऐसा खुल जाएगा ऐसे वाला। अगर किसी को इसी तरह से यूं है भी, मेरे को थोड़ा लूज डालती हूँ और ऐसे मतलब ये ना खुले, क्रश का ही मुझे अच्छा लग रहा है, कोई भी कलर डाई करवा के आप ले सकते हैं इसको। तो तेरह सौ रुपये इसका प्राइस रहेगा पाँच मीटर का। देखिए बहुत सुंदर फैब्रिक है ये, क्योंकि अभी अभी नया फैब्रिक आया है ये क्रश का, बहुत अच्छा सूट बनेगा। अगर किसी को गोल्डन में इसमें डार्क कलर की कोई भी आप इस पे एम्ब्रॉयडरी करा सकते हैं, डार्क कलर का कुछ भी, मतलब कॉफी, रेड, रेड भी इसके साथ बहुत अच्छा आएगा, कॉफी भी, वाइन भी, हर कलर इसके ऊपर अच्छा आएगा बन के। अगर डाई का नहीं करवाना है तो कोई भी कलर आप इस पे डाई करवा सकते हैं। वही ढाई मीटर की शर्ट रहेगी इसकी, तो साढ़े तेरह सौ के हिसाब से आप लगा लीजिए ढाई मीटर का कितना प्राइस आएगा। तो मसलिन का फैब्रिक दिखाती हूँ मैं आपको। पाँच मीटर मसलिन का फैब्रिक है, ये देखिए इसमें चौरस और लंबी डब्बियां बनी हुई हैं इसमें, और डार्क बोटल ग्रीन की सलवार के साथ आप इसकी शर्ट शर्ट लीजिए। डार्क बोटल ग्रीन कलर की कॉटन की लीजिए, मसलिन की लीजिए, जैसी आप चाहे सलवार ले सकते हैं इसमें। और वही इसका प्राइस रहेगा ग्यारह सौ का पाँच मीटर और छह सौ रुपए की कुर्ती। बहुत सुंदर सूट बनेगा ये भी, क्योंकि फ्लावर वाला बेस भी बहुत डाल लेते हैं हम, बेल वाला भी, सभी तरह का भी। अब ये नया फैब्रिक आया है, डब्बी लंबी वाला, इस टाइप की फैब्रिक भी बहुत अच्छे लगते हैं सूट बने हुए। मसलिन का फैब्रिक है और शायद ये ए के टैक्स ब्रांड का है, बट इस पे मोर नहीं है। जहाँ से मैंने लिया था उन्होंने ए के टैक्स का कह के बताया था, बट है ये फैब्रिक बहुत अच्छा मसलिन का। इसमें इनर ना भी चाहें तो मत लगाएं, क्योंकि ट्रांसपेरेंट नहीं है ये। इनर अगर आप लगाएंगे तो थोड़ा मतलब कपड़े की लाइफ बन जाती है, ऐसे धुलने के बाद पोचा सा नहीं बनता है। पाँच मीटर का वही ग्यारह सौ रुपये और कुर्ती कुर्ती का छह सौ रुपये। अब दिखाती हूँ, ये कलर है इसका, डार्क ग्रे कलर है। चलो इसमें दिखाती हूँ मैं, है तो वही उसी उसका ब्रांड का। ये देखिए ओम टेक्स ब्रांड की ये लीलन है, मसलिन है सॉरी, क्योंकि उसके ऊपर नहीं थी मैं इसलिए मतलब पक्का बता नहीं सकी उसको। ये देखिए ओम टैक्स की उसकी है ये फैब्रिक, बहुत अच्छा है, बिल्कुल हटके कलर है, डार्क ग्रे भी नहीं है, ब्लैक भी नहीं है, पेट्रोल कलर भी नहीं है, बहुत अलग हटके। मतलब मैंने फ्लावर वगैरह से मैंने सोचा कि मन उतर गया होगा सबका, तो नया कुछ लेते हैं। तो डार्क ग्रे कलर के साथ ये वाइन कलर का थोड़ा थोड़ा इसमें टचअप दिया हुआ है डब्बियों के साथ, हल्की हल्की डब्बियों के साथ। बहुत सुंदर फैब्रिक है, वही रहेगा इसका ग्यारह सौ रुपये पांच मीटर का और छह सौ रुपये कुर्ती का। इसके साथ अगर किसी को प्लेन सलवार लेनी है या ऑल ओवर पांच मीटर लेना है, सूट बहुत ही सुंदर बनेगा। फिर सभी बहनों की डिमांड रहती है कि मेरे को ये वाला चाहिए था, जैसे ब्लैक में और उसमें पर्पल कलर में सबका हुआ था। तो मैंने जितना होता है मैं आपके लिए अवेलेबल करवाने की कोशिश करती हूँ, भी जितना हो सके आपके लिए अवेलेबल करवाऊँ। तो एक सूट ये दिखाती हूँ मैं मसलिन का, इसमें भी आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए ओम टैक्स का फैब्रिक है, जैसे गंगा हो गया, राम टैक्स हो गया, ओम टैक्स हो गया, तो ये ओम टैक्स का फैब्रिक है, प्याजी कलर है, बहुत सुंदर सूट बनता है ये, बहुत ही ज्यादा सुंदर। ये देखिए पांच मीटर का फैब्रिक रहेगा और प्याजी कलर की सलवार के साथ अगर इसको आप ऑल ओवर भी बनाए ना, मतलब बहुत सुंदर सूट बनता है। हैवी हैवी पटियाला सलवार पांच मीटर में और एक कलर का दुपट्टा लीजिए। अगर बिल्कुल अलग ही कॉन्ट्रास्ट बनाना है, जैसे इसमें ये मोर की गर्दन जैसा कलर दिखाई दे रहा है ना, तो मोर की गर्दन जैसा अलग हटके सूट बनेगा, वो वाला दुपट्टा लीजिए। या किसी को यूं है भी मैं तो प्याजी कलर का ही लूंगी, तो बहुत ज्यादा सुंदर सूट बनेगा, बहुत ज्यादा सुंदर। ओम टैक्स की ब्रांड है, पांच मीटर का ग्यारह सौ रुपए और शर्ट शर्ट का छह सौ रुपए।
दो ही सूट बने बचे हुए हैं बहन, अगर किसी को लेना है ना फटाफट ऑर्डर कीजिए, क्योंकि हैवी बिल्कुल ढीला ढीला कपड़ा होता है मसलिन का, पीछे से चुन्नट बनती दिखती है सलवार में, इसमें बहुत सुंदर सूट बनता है। सभी बहनों आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे से आगे शेयर कीजिए। वीडियो देखने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए, ताकि मैं आपके सामने और आगे से आगे जो नई वीडियो आए सब्सक्राइब करते ही सबसे पहले फिर वो नई वीडियो आपके सामने आ जाती है। तो राम राम मेरी प्यारी बहनों।